नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Yojana online for you पर। दोस्तों, अगर आपके पास भी आयुष्मान कार्ड है तो यह जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रही है, क्योंकि सरकार की तरफ से बड़ा फैसला लिया गया है जिसके अंतर्गत एक सौ छियानवे बीमारियों को आयुष्मान कार्ड से हटा दिया है। यानी कि अब आप अपने आयुष्मान कार्ड से एक सौ छियानवे बीमारियों का इलाज नहीं करा पाएंगे, जिसकी लिस्ट भी जारी कर दी गई है। दोस्तों, वह कौन-कौन सी बीमारियां हैं उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे, तो बने रहेगा आप हमारे साथ, वीडियो को देखते रहेगा। आपके पास आयुष्मान कार्ड है, चाहे आप किसी भी राज्य में क्यों न रहते हों, आप इन बीमारियों का इलाज नहीं करा पाएंगे। हालांकि पहले इन सभी बीमारियों का इलाज आप कहीं भी करा सकते थे। तो क्या पूरी जानकारी है, तमाम जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देने जा रहे हैं। बस आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। देखिए, सरकार ने लोगों के लिए हेल्थ की तरफ ध्यान देने के लिए ayushman bharat yojana को शुरू किया है, जिसमें पाँच लाख रुपए तक का जो इलाज है सरकार की तरफ से बिल्कुल फ्री में दिया जाता है। दोस्तों, आप बता दें कि इस स्कीम में कई बीमारियों का फ्री इलाज होता है। करीब सत्रह सौ कुछ ऐसी बीमारियां हैं जिनका आप मुफ्त में इलाज करा सकते हैं। लेकिन हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार सरकार की तरफ से इन सभी बीमारियों में से एक सौ छियानवे बीमारी को हटा दिया है। इनके एक सौ छियानवे ऐसी बीमारी है जिसका इलाज आप आयुष्मान कार्ड से नहीं करा पाएंगे। अब यह इलाज जो एक सौ छियानवे बीमारियों का इलाज है वह आप कैसे कराएंगे उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे, तो बने रहेगा, वीडियो को देखते रहेगा। तो देखिए, सरकार ने हाल ही में एक लिस्ट जारी की है। इस लिस्ट में उन्होंने बताया है कि कौन-कौन सी बीमारी आयुष्मान कार्ड यानी कि ayushman bharat yojana के तहत शामिल नहीं होती हैं। चलिए जानते हैं दोस्तों कि इस स्कीम में कौन-कौन सी ऐसी बीमारियां हैं जिस जो इस लिस्ट में शामिल नहीं है। अब तो बने रहेगा, वीडियो देखते रहेगा। आपसे हमारा यही निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों, बीमारियों के बारे में जानते हैं कि कौन-कौन सी बीमारी इस लिस्ट में अब नहीं है। तो देखिए, ध्यान दीजिएगा, ayushman bharat yojana में सत्रह सौ जो सत्रह सौ साठ बीमा-, बीमारियां हैं, सत्रह सौ साठ बीमारियां का इलाज होता है आयुष्मान कार्ड से।
अब सरकार ने इसमें से एक सौ छियानवे बीमारियों को प्राइवेट अस्पतालों में होने वाले ट्रीटमेंट से हटा दिया है। यानी कि अगर आप प्राइवेट अस्पताल में आयुष्मान के जरिए, आयुष्मान कार्ड के जरिए इलाज कराने जाते हैं तो आप एक सौ छियानवे बीमारियों का इलाज नहीं करा पाएंगे। सरकार ने कौन-कौन सी यह बीमारियां प्राइवेट अस्पतालों से हटाई है उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। तो देखिए यहाँ पर देखिए इन बीमारियों की जो, यानी कि जो लिस्ट बनाई गई है उसमें मलेरिया की आप इलाज नहीं करा पाएंगे, मोतियाबिंद का इलाज नहीं करा पाएंगे और सर्जिकल डिलीवरी का इलाज आप नहीं करा पाएंगे। साथ ही नसबंदी और गैंग्रीन जैसी एक सौ छियानवे बीमारियों का इलाज आप नहीं करा पाएंगे प्राइवेट अस्पतालों में। अब दोस्तों यह इलाज कैसे होगा उसके बारे में जान लीजिए। देखिए सरकार के इस फैसले से लोगों पर काफ़ी असर पड़ने वाला है। सरकार की तरफ से जो एक सौ छियानवे बीमारियां आयुष्मान कार्ड से हटाई गई हैं, इसको लेकर आपका क्या मत है, आप कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। क्या सरकार ने यह सही किया है या गलत किया है, जो भी आपका मत है आप हमें कमेंट में जाकर जरूर बताइएगा, जरूर कमेंट में लिखिएगा जो भी आपका मत है। अब जो एक सौ छियानवे बीमारियां हैं इसका इलाज कैसे होगा आयुष्मान कार्ड से, वह भी आप यहां पर जान लीजिए। देखिए दोस्तों, दरअसल कई लाभार्थी इसका इलाज करवाने के लिए सरकारी अस्पताल न जाकर वह प्राइवेट अस्पताल में जाते हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल में वह जाते थे। इसकी वजह से ही इसकी वजह ही थी कि दोस्तों प्राइवेट अस्पताल में सुविधा बेहतर होती है, आप सभी जानते ही हैं, सरकारी अस्पताल से ज़्यादा फैसिलिटी वहाँ पर मिलती है। परंतु दोस्तों जब से सरकार ने प्राइवेट अस्पतालों की लिस्ट से एक सौ छियानवे बीमारियों को हटा दिया है, तब से आम जनता की मुश्किलें बढ़ गई हैं। अब दोस्तों एक सौ छियानवे बीमारियों की कुछ, एक सौ छियानवे बीमारियों में से कुछ बीमारियां हमने आपको बताई हैं जिनका इलाज आप नहीं करा पाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि पूरी पूरी लिस्ट हम आपको दिखाएं तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में हम अगर बताएंगे तो काफ़ी वीडियो लंबी हो जाएगी, क्योंकि एक सौ छियानवे बीमारियां हैं, काफ़ी समय लग जाएगा उन्हें बताने में। तो दोस्तों बस आपसे यही निवेदन करेंगे कि अगर आप चाहते हैं कि पूरी लिस्ट हम आपके सामने रखें और वह लिस्ट आपको भी प्राप्त हो, तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर उस लिस्ट के बारे में ज़रूर लिखिएगा कि आपको लिस्ट चाहिए या फिर नहीं। और दोस्तों अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियोज आप तक पहुंच सकें और आप जानकारी को प्राप्त कर सकें। आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। Yojana online for you channel को आप जरूर सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।